मार्च में लोगडाउन की शुरुआत हुई तो वैश्विक महामारी करोना से स्कूली छात्रों की सुरक्षा के मद्दे नजट स्कूलों को भी बंद करने का ऐलान कर दिया गया जिसके बाद अब तक स्कूल बंद है ऐसे में अद विभिन राज्य सरकारे स्कूल खोले जाने पर विचार कर रही है जिसके बाद ये चरचाएं शुरू हो गई है कि अब सितम्बर के अंत में स्कूल खोल दिये जाएंगे इनी चर्चाओं की वास्त्रिक्ता जानने के लिए हमने उम्बाला में सिक्षविभाग के अधिकारियों से बात की तो उन्होंने बताया कि अभी 21 सितंबर से स्कूल खोले जाने की कोई सूचना नहीं है और अब सरकार ने कक्षाएं शुरू करने के लिए एक और सर्वे करवाने का निर्ने लिया है जिसमें अभीभावकों से सहमती पत्र लिया जाएगा कि अगर एक अक्टूबर से स्कूल खोले जाते हैं तो क्या अभीभावक बच्चों को स्कूल भेजेंगे इसके बाद रिपोर्ट सरकार को भेज़ दी जाएगी और उसके बाद ही मिरने लिया जाएगा अधिकारियों की माने तो यह सर्वे तीन से चार दिन में पूरा कर लिया जाएगा अभी एक तम से ऐसा कुछ नहीं है कि 21 सितमबर से स्कूल खोले जा रही है एक्चुली पहले एक सर्वे किया गया था कि स्कूल खोले जाएं तो अभी लेकिन सर्वे के अंदर उतनी जो रिपोर्ट है वो पुष्ट नहीं है लेकिन उसके बाद जो हमने हमारी सरकार ने यह उपलब्द कराया है कि जो हमारे टीचर्स हैं वो सारे के सारे स्कूल में जाएं और ताकि बच्चों को यदि कोई समस्थ है तो वो वहाँ पूछ पाएं तो हमारे टीचर्स उपलब्द हैं स्कूलों के अंदर लेकिन बच्चों को अभी नहीं बुलाया गया है बच्चों की क्लासिस लग जाएं इसके लिए फिर से एक सर्वे कराई जाने की बात है और वो हमारे पास उसका एक प्रारूप आ भी गया है कि हम बच्चों के पेरेंट से एक बार इस बात का सहमती पत्तर लें कि यदि एक अक्तूबर से हम स्कूल शुरू करते हैं तो उनका क्या इसके अंतर विचार है तो वो सर्वे पूरा होने के बाद वो रिपोर्ट जो है डिपार्टमेंट को भेजी जाएगी तो चली जाएगी अपने आप ही क्योंकि आउनलाइन हो जाएगा सारा वो रिपोर्ट और उसके बाद ही फिरिये निरिना होगा कि बच्चे जुन हैं स्कूलों में तब से आएगे यह सर्वे कम से कब तब करवाया जाएगा यह सर्वे जो है तीन-चार दिन में ही हो जाएगा क्योंकि आज जो है यह हमारे पास आया है और आज के बाद हम यह शुरू कर देंगे तो तीन-चार दिन में यह हफते में हो जाएगा इसारा सर्वे वो जैसे ही स्कूल खोलने के बात आएगी तो आप एमान के चलिए कि विभाग द्वारा हिदायतें भी साथ ही आएंगी सारी गाइडलाइन साथ आएंगी गाइडलाइन के अंतरगत ही खोला जाएगा बिल्कुल इस बात का ध्यान रखा जाएगा कि किसी तरह का जो कोरोना का है वो क्यम्यूनिटी सप्रेड ना हो पाए